नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपको rpfsi के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर करा रहा हूं। तो मैं आज के आज आपके लिए लाया हूं छः एक दो हज़ार उन्नीस का थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर, जिसमें मैं आपको जीएस के पूरे पचास क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। तो बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कैग किन खातों का लेखा परीक्षण करता है? ऑप्शन नंबर फोर, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और वित्तीय सहायता प्राप्त अन्य सरकारी संस्थानों के। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, विश्व प्रसिद्ध चार मीनार डैश में स्थित है। ये स्थित है बेंगलोर में, सॉरी हैदराबाद में। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, कंपाउंड माइक्रोस्कोप का कौन सा लेंस वास्तविक उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब बनाता है? बनाता है दोस्तों ऑब्जेक्टिव। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार, प्रसिद्ध कृषि आंदोलन तेभागा किस प्रांत में हुआ था? ये हुआ था दोस्तों बंगाल में। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित शहरों में से कौन सा उत्तर पूर्व भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? ये कहा जाता है दोस्तों गुवाहाटी को। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, दिए गए विकल्पों में कौन सा शीतकालीन ओलंपिक खेलों की श्रेणी के अंतर्गत आता है? क्या आता है दोस्तों? शॉर्ट ट्रैक। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सात, पंचायतों की शक्तियाँ, पंचायतों की शक्तियों, अधिकारों और कर्तव्यों को संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में डैश द्वारा शामिल किया गया। ये किया ये किया गया दोस्तों तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम द्वारा। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, वांडीवासा का निर्णायक युद्ध किन के बीच लड़ा गया? ये लड़ा गया था दोस्तों अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ, भारतीय कृषि को अक्सर कहा जाता है, वो कहा जाता है दोस्तों लाखों लोगों का भविष्य। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, कार्बनिक यौगिकों में अचक्रीय या खुली श्रृंखला वाले यौगिकों को डैश भी कहा जाता है। वो कहा जाता है दोस्तों विषम चक्रीय यौगिक। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इनमें से क्या केवल पौधों में पाया जाता है? वो पाया जाता है दोस्तों कोशिका भित्ति। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? वो दोस्तों गंडक। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों हमारा, क्योटो प्रोटोकॉल का उद्देश्य है वो दोस्तों ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करना। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, राष्ट्रीय राजमार्ग एक दिल्ली से डैश तक जाता है, वो जाता है दोस्तों दिल्ली से अमृतसर तक। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, केंद्र और राज्यों के संबंध में निर्धारण के के लिए बने दूसरे आयोग की अध्यक्षता किसने की? वो की थी दोस्तों एम एम पुंची ने। एम एम पुंची ने। किसने की थी दोस्तों? एम एम पुंची ने। तो ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर एक सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, मेड इन ओवर किस खेल से संबंधित है? वो संबंधित है दोस्तों क्रिकेट से। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित व्यक्तित्वों में से कौन दौड़ प्रतियोगिता से नहीं जुड़ा है? वो वो है दोस्तों पंकज आडवाणी। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, काम करने अथवा ऊर्जा स्थानांतरण की दर को क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है दोस्तों शक्ति। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस, विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र द्वारा त्वरण के अंतर्गत विद्युत आवेशित कणों को डैश के रूप में प्रेषित किया जाता है। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दो, विद्युत चुंबकीय विकिरण के द्वारा। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में संशोधन निम्नलिखित में से किस बहुमत के आधार पर किया जाता है? वो किया जाता है दोस्तों संसद के विशेष बहुमत के आधार पर। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, किसी पदार्थ के अपने दर्पण प्रतिबिंब पर अंतिश अतिसंवेदनशील न होने का गुण क्या कहलाता है? वो कहलाता है दोस्तों चिरेलिटी। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बाईस, ब्रीडिंग की वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उच्च विटामिन अथवा प्रोटीन और अत्यधिक वसा वाली फसलें उगाई जाती हैं? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन बायो फोर्टिफिकेशन। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, राज्य मंत्रियों की शपथ या प्रतिज्ञान या प्रतिज्ञान संविधान की किस अनु अनुसूची के अंतर्गत आता है? होता है दोस्तों अनुसूची तीन के बीच में। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, हाइड्रोलिक तनाव और उससे संबंधित आयतनिक तनाव के अनुपात को डैश कहा जाता है। वो कहा जाता है दोस्तों वो कहा जाता है दोस्तों आयतन प्रत्यास्थापन मापांक। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, अनुसूचित खेलों के संबंध में संसदीय कानून बनाने का अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? वो होता है दोस्तों राज्यपाल के पास। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से किसने सिखों को एक सैन्य संप्रदाय में बदल दिया? वो बदल दिया दोस्तों गुरु गोविंद सिंह ने। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, वे जानवर जिनकी कोशिकाएं बाह्य और आंतरिक झिल्ली के बीच भ्रूण परत में व्यवस्थित रहती हैं कहलाते हैं। वह कहलाते हैं दोस्तों डाइप्लोब्लास्टिक जानवर। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निम्नलिखित में से किसने मणिपुरी नृत्य को शांति निकेतन में प्रदर्शन कर उसे उसकी ख्याति वापस दिलाई? वो दिलाई थी दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर ने। किसने दिलाई थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते। क्वेश्चन नंबर उनतीस, निम्नलिखित सॉरी क्वेश्चन नंबर उनतीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर है, वह है दोस्तों चौहत्तर प्रतिशत। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस, क्वेश्चन नंबर तीस, क्वेश्चन नंबर तीस, अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत मानव व्यवहार का विकल्प के रूप में प्रयोग किए जाने पर वाले परिणाम और अपर्याप्त आय के आय के अंतर संबंध के रूप में अध्ययन किया जाता है। यह कथन किसका है? यह कथन है दोस्तों रॉबिन्स का। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस, एकीकृत ऊर्जा नीति के अनुसार बिजली की मांग आठ लाख मेगावाट कब तक होने की संभावना है? ऑप्शन नंबर तीन दो हज़ार इकतीस से बत्तीस तक। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, पनामा नहर जोड़ती है, वो जोड़ती है दोस्तों अटलांटिक महासागर के साथ प्रशांत महासागर को। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, जम्मू कश्मीर के स्थानीय निवासियों को स्थायी आवास प्रदान करने का अधिकार किसके पास होता है? होता है दोस्तों राज्य विधान मंडल के पास। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, यूरोप के किस देश में बंदरगाह नहीं है? ऑप्शन नंबर दो स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड में दोस्तों एक भी बंदरगाह नहीं है।
और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, इनमें से कौन सी झील लद्दाख में पाई जाती है? वो पाई जाती है दोस्तों सो सो मोरिरी। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित राज्यों में से जेमू ग्लेशियर किस राज्य में पाया जाता है? वो पाया जाता है दोस्तों सिक्किम में। कहाँ पाया जाता है? सिक्किम। सिक्किम। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, श्रीलंका में जातीय संघर्ष में मध्यस्थता के लिए प्रसिद्ध भारत श्रीलंका समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। वो किए गए थे दोस्तों उन्नीस सौ सतासी में। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठाओं को किसने हराया? वो हराया था दोस्तों अहमद शाह अब्दाली ने। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस संविधान से लिया गया है? वो लिया गया है दोस्तों ऑस्ट्रेलियन संविधान से। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस, इनमें से कौन सा एशियाई मूल का खेल नहीं है? तो वो है दोस्तों रग्बी। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, दिए गए विकल्पों में कौन सा बॉक्सिंग खेल से संबंधित नहीं है? तो वो है दोस्तों बर्डी। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन का एक प्रमुख कारक नहीं है? वो है दोस्तों परिवहन। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित वेदों में से किसे ब्रह्म ब्रह्मवेद के नाम से भी जाना जाता है? वो दोस्तों अथर्ववेद। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौवालीस, एफ आई जी किस खेल का शाही निकाय है? वो है दोस्तों जिम्नास्टिक का। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा लोहा और इस्पात कारखाना कर्नाटक में स्थित है? वो है दोस्तों भद्रावती। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो भद्रावती। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छियालीस, दिल्ली के प्रसिद्ध शासक फरीद को और किस नाम नाम से जाना जाता था? वो जाना जाता था दोस्तों शेर शाह। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, संविधान में किस संशोधन अधिनियम के द्वारा मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया? वो जोड़ा गया दोस्तों बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारतीय न्यायालय प्रणाली डैश प्रकार की न्यायिक प्रणाली का पालन करती है। वो करती है दोस्तों एकीकृत। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, गैर निष्पादित संपत्ति एनपीए का एनपीए एक लोन या एडवांस है जो डैश की अवधि के लिए मूल या ब्याज भुगतान पर ओवरड्यू रख रहता है और वो रहता है दोस्तों नब्बे दिनों के लिए। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पचास, निम्नलिखित में से दुनिया की सबसे बड़ी क्षेत्रफल के अनुसार ताज़े पानी की झील कौन सी है? वह दोस्तों सुपीरियर झील। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thanks for watching, thank you.